Hello students, welcome to AffairsCloud Learn to Lead. My name is Vikas Rana. तो स्टूडेंट्स, हमारी एक एप्लीकेशन है कैरियर्स क्लाउड के नाम से, जो कि आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। ये एप्लीकेशन स्पेसिफिकली एंड्रॉयड यूजर्स के लिए अवेलेबल है। इस एप्लीकेशन में आपको लॉगिन करना होगा अपनी जीमेल आईडी से, and once you have logged in आप इस पेज पे जाएंगे। आप यहाँ पर इस पेज पे देख सकते हैं एक कोड है क्रैक टेन। अगर आप ये कोड क्रैक टेन यूज करते हैं तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप परचेज करते हैं हमारा कोर्स को। अब कोर्स हम आप, आप सोचेंगे कि ये कोर्स इतना अच्छा, इतना इंपॉर्टेंट कोर्स क्यों है, क्या रीजन है इस कोर्स का इतना अच्छा होने का। देखिए, हम डेली बेसिस पे आपको करंट अफेयर्स प्रोवाइड करेंगे, वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे। मतलब डेली बेसिस पे हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे उस दिन के कंटेंट की, एकदम अच्छे से, बिल्कुल नोट्स फॉर्मेट में, ताकि आपको खुद के नोट्स ढूंढने ना पड़े, बनाने ना पड़े और ये नोट्स पढ़ के आपकी रिवीजन हो सके। यही आपको क्विज भी हम प्रोवाइड करेंगे सेम कंटेंट की डेली बेसिस पे, बीस से क्वेश्चंस की क्विज होगी, आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगी, जो आप रिवीजन के लिए हमारा पीडीएफ पढ़ के कोर्स को रिवीजन करने के लिए अगर आप जब चाहेंगे कि मैं कहां से रिवाइज करूं, हम आपको एप्लीकेशन पे ही रिवाइज करा देंगे अपनी थ्रू this quiz. ऐसे ही वीकली फॉर्मेट में आपको पचास क्वेश्चंस की क्विज मिलेगी और PDF, compiled PDF of important questions of that week. ऐसे ही मंथली बेसिस पे एक टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस की पीडीएफ मिलेगी, जो बहुत अच्छी पीडीएफ होती है, बिल्कुल कहते हैं ना एकदम star questions, most important questions of that month हम कवर करते हैं। इसी के साथ साथ जो बच्चे बैंक के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए तो ये एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है। बहुत अच्छा कंटेंट हम आपको प्रोवाइड करते हैं, ninety nine point nine nine percent हम अपना कंटेंट कवर कर देते हैं रिलेटेड टू बैंकिंग अवेयरनेस। इसी के साथ साथ आपको पता होना चाहिए, हम अब प्रोवाइड करते हैं आपको बीस टॉपिक के पीडीएफ। ये टॉपिक की पीडीएफ कौन-कौन सी होती हैं, जैसे अगर आपने एग्जाम में देखा होगा ऐप से रिलेटेड, ऑब्यूटरी किस पर्सनैलिटी की मृत्यु हो गई, बुक्स किस बुक को कौन से ऑथर ने लिखी है, इंपॉर्टेंट डेज के बारे में, National Affairs के बारे में, इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में, डिफेंस के बारे में, ये पर्टिकुलर सैटेलाइट किसकी है, ये मिसाइल किसके द्वारा लॉन्च की गई, तो इससे रिलेटेड हम सब आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। इसी के साथ साथ कुछ स्पेशल करंट अफेयर्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं, इंटरेक्टिव पीडीएफ्स भी आपको प्रोवाइड की जाती हैं अगर आप हमारा कोर्स परचेज करेंगे तो, जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्पफुल रहेंगी। और जो ये सारा कंटेंट हम अभी आपसे मैं बात कर रहा हूं, ये कंटेंट बाइलिंगुअल है। बाइलिंगुअल मतलब इंग्लिश में भी प्रोवाइड किया जाता है एज वेल एज ये Hindi में भी हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे यूट्यूब चैनल को जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं, वहां पर हम आप बहुत अच्छे से रिवाइज कराते हैं, आपको कंटेंट पढ़ाते हैं। आपको कुछ ना समझ आए तो आप वहां से जाके रेफर कर सकते हैं।
एक कोड और याद रखना, वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड I make sure हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सेशन स्टार्ट करें। आज की वीडियो में इंपॉर्टेंट National Affairs डिस्कस करेंगे अप्रैल मंथ की। ये सेशन काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए, एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसी के साथ साथ एंड में मैं फिर बोल रहा हूँ आपको नोट्स ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स, ठीक है। जो भी कंटेंट आपको नई चीज़ लगती है या जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगता है, जो भी टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं, बिल्कुल वन लाइनर फॉर्मेट में नोट्स बना के चलिएगा। सबसे हम पहले बात करेंगे उस स्टेट का नाम बताओ जिसने टॉप किया है वेजिटेबल प्रोडक्शन में। Top state in the vegetable production वो है उत्तर प्रदेश। पहले थी वेस्ट बंगाल, अब उत्तर प्रदेश ने वेस्ट बंगाल को रिप्लेस कर दिया to become the top most state for the vegetable production. और अगर फ्रूट प्रोडक्शन की बात करें तो टॉप पे आपकी आंध्र प्रदेश रहेगी। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा कि टॉप वेजिटेबल प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सी है? UP. Top fruit producing state कौन सी है? आंध्र प्रदेश। ठीक है, याद रखना, अच्छा क्वेश्चन है, पूछे जाने के पूरे चांस रहेंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे आईमैक्स की। आईमैक्स है इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम के द्वारा। ये एक Indian naval Indian ocean naval symposium क्या है? ये लिटोरल स्टेट्स, जो आपकी स्टेट्स जिनके कोस्ट लाइन लगती हैं, उन स्टेट्स का एक ग्रुप है इंडियन ओशन रीजन में। इंडियन ओशन रीजन की सेफ्टी के लिए, सिक्योरिटी कॉपरेशन के लिए कि वहाँ पे जो आसपास कंट्रीज हैं उनके बीच में एक कॉपरेशन बना रहे, इसी वजह से ये एक Indian ocean naval symposium maritime exercise conduct कराई गई, जिसका नाम है आईमैक्स। आई से आई ओ एन एस, एम से मैरीटाइम, ई एक्स से एक्सरसाइज। ठीक है, ये दो फेज में एक्सरसाइज कराई गई थी। अगर पूछा जाए कि ये जो पहला एडिशन था आपका Indian ocean naval symposium maritime exercise का कहाँ पे हुआ, तो आपको याद रखना गोवा में इनॉग्रेट किया गया था इसको। लेकिन ये दो फेज में हुई थी। हार्बर फेज हुआ था मोर्मा गोवा पोर्ट में, जहाँ पे ये स्टार्टिंग में हुई थी, और इसके बाद क्योंकि ये 26 से 27 मार्च यहाँ पे हुआ था, और जो सेकंड फेज था सी फेज वो था अरेबियन सी में 28 से 30 मार्च के बीच। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। फिर आ जाता है आपका scope of emergency credit line guarantee scheme E C L G S की जो वैलिडिटी है इसको बढ़ा दिया गया है। इसी के साथ साथ जो इसमें क्रेडिट का अमाउंट था उसको भी बढ़ा दिया गया है। ठीक है, इस स्कीम को एक साल के लिए बढ़ा गया, बढ़ा दिया गया है। पहले ये मार्च 2022 तक वैलिड थी, लेकिन अब इसको एक साल के लिए बढ़ाकर 31 मार्च 2023 तक वैलिड कर दिया गया है। ठीक है, इसी के साथ साथ आपको याद रखना है इसमें जो टोटल अमाउंट सैंक्शन किया गया था 4.5 लाख करोड़ रुपीस, उसको भी बढ़ा के 5 लाख करोड़ रुपीस कर दिया गया है। ठीक है, National Credit Guarantee Trust Company Limited के द्वारा ये एक्सटेंशन आया, इन्होंने एक्सटेंड कर दिया emergency credit line guarantee scheme को फॉर एमएसएमई एक साल के लिए, जो कि पहले मार्च 2022 तक था, अब उसको इंक्रीज करके 31 मार्च 2023 तक कर दिया गया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे वरुणा एक्सरसाइज की। ये वरुणा एक्सरसाइज किन के बीच में? इंडिया और फ्रांस की नेवीज के बीच में कंडक्ट कराई जाती है। दो क्वेश्चन बनेंगे कि किन कंट्रीज के बीच में और किन फोर्सेस के बीच में ये वरुणा एक्सरसाइज होती है। तो नेवीज के बीच में और इंडिया एंड फ्रांस के बीच में ये एक्सरसाइज कराई जाती है, जिसका बीसवां एडिशन हमें अभी देखने को मिला। और कहां पर ये एक्सरसाइज हुई थी? अरेबियन सी में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया। ठीक है, ये था आपका बीसवां एडिशन वरुणा का, इंडिया और फ्रांस की नेवीज के बीच में कंडक्ट कराया गया था। और जो उन्नत, उन्नत, नाइनटीन्थ एडिशन था, उन्नीसवां एडिशन, वो भी आपका अरेबियन सी में ही कराया गया था। मूविंग ऑन, नेक्स्ट बात करेंगे बिम्स्टेक समिट की। बिम्स्टेक क्या है? Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. अभी फिफ्थ एडिशन था बिम्स्टेक समिट का, जो कि वर्चुअली एड्रेस किया गया था। इस बिम्स्टेक का चेयरमैनशिप किसके पास है, किस कंट्री के पास चेयर है? वो है श्रीलंका के पास। याद रखना, मार्च 2022 तक इसकी जो चेयर किसके पास रहेगी? ये रहेगी श्रीलंका के पास। और जो ये फिफ्थ एडिशन हुआ था, इसकी समिट हुई बिम्स्टेक की, ये भी कहाँ पे हुई? कोलंबो श्रीलंका में हुई थी, ऑनलाइन वर्चुअली हुई थी एंड वर्चुअली एड्रेस किया इस समिट को बाय किन के द्वारा? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा इसको एड्रेस करा गया। इसी के साथ साथ जो एक और इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है कि 2022 में बिम्स्टेक को टोटल 25 साल पूरे हो गए हैं। ठीक है, 25 साल पूरे हो गए हैं। और इसी के साथ साथ अगर 25 साल हो गए, इसी के साथ साथ याद रखना जो थीम रहेगी आपकी fifth edition of BIMSTEC summit की, वो है towards a resilient region, prosperous economies, healthy people. ये थीम रहेगी जो आपको नोट करके चलनी है। एंड अभी एक और न्यूज आई थी कि इंडिया ने एक मिलियन यूएस डॉलर का एक ग्रांट ऑपरेशनल बजट के तौर पर प्रोवाइड किया कि जो बिम्स्टेक का ऑपरेशनल बजट है उसको बढ़ाने के लिए ये एक मिलियन यूएस डॉलर का ग्रांट प्रोवाइड किया गया इंडिया के द्वारा। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे भारत डायनेमिक्स लिमिटेड और इंडिया की तरफ से तो हो गया भारत डायनेमिक्स लिमिटेड और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की तरफ से हो गया टवाजुन इकोनॉमिक काउंसिल। इन दोनों के बीच में एक एमओयू साइन हुआ कि जो हमारा डिफेंस सेक्टर है ना, उसको बढ़ावा देने के लिए, नई बिजनेस अपॉर्चुनिटीज लाने के लिए, नई टेक्नोलॉजीज को लाने के लिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए in the field of defence ये एक एमओयू साइन किया गया Bharat Dynamics Limited and United Arab Emirates की तरफ से टवाजुन इकोनॉमिक काउंसिल के बीच में ये एमओयू साइन किया गया।
नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे मुंबई के इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल की, जो कि कमीशन किया जाएगा जुलाई 2024 तक। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफ़ी टाइम ये न्यूज़ में रहा है कि मुंबई का इंटरनेशनल क्रूज टर्मिनल कब कमीशन किया जाएगा। ये 2024 जुलाई में कमीशन किया जाएगा। अगर इसकी बात करें, ये first of its kind Mumbai international cruise terminal है जो कि कमीशन किया जाएगा कहां पर, बीपीएक्स इंदिरा डॉक महाराष्ट्र में जुलाई 2024 तक। अगर इस क्रूज के टर्मिनल की बात करें, 4.1 लाख, 4.15 लाख स्क्वायर फीट इसका एरिया रहेगा, बिल्ट ऑन एरिया, ठीक है। दो शिप्स को एक बर्थ पे हम टाइम पे डॉक कर सकते हैं, दो बड़े-बड़े शिप्स को। 22 एलिवेटर्स रहेंगे, 10 एस्केलेटर्स रहेंगे, 300 कार की यहाँ पे मल्टी स्टोरेज पार्किंग रहेगी और इसमें से 495 करोड़ की लागत से इसको बनाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे सिंपल और इजी वे में फॉरेन ट्रेड पॉलिसी कि लोगों का बिजनेस बढ़ सके, हमारा इंडिया में ग्रोथ हो सके। हम जानते हैं अभी भी इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है, तो इसको और ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए हमें जो ट्रेड है बाकी कंट्रीज के साथ उसको बढ़ाना पड़ेगा। तो अभी एक फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो कि मार्च 2022 तक थी, इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। कब तक? सितंबर 2022 तक। दो छः महीने के लिए इस फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को एक्सटेंड कर दिया गया है। I repeat, 31 मार्च 2022 तक थी ये फॉरेन ट्रेड पॉलिसी 2015-20 की, जिसको अभी एक्सटेंड कर दिया गया है ministry of commerce and industries के द्वारा। ठीक, रीजन क्या है कि जो हमारा कॉमर्स है, जो हमारा ट्रेड है, उसको बूस्ट कर सके, उसको बूस्ट मिल सके। और ये जो एक्सटेंशन का इशू किया गया था किन के द्वारा, directorate general of foreign trade के द्वारा ये अप्रूवल मिला इस एक्सटेंशन को, 6 महीने का ये एक्सटेंशन रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन पूछ सकता है कि फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को कितने महीने का एक्सटेंशन मिला, कितने टाइम पीरियड का एक्सटेंशन मिला, 6 महीने का। और फिर पूछ लेगा कब तक इसको एक्सटेंशन मिला, इसको सितंबर 2023 तक एक्सटेंशन मिला। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे डार्क स्काई सेंचुरी की। आप यहाँ पे देख सकते हैं कितने सारे यहाँ पे तारे दिख रहे हैं। ठीक है, एस्ट्रो टूरिज्म होता है कि जो आपकी एस्ट्रोफिजिक्स हुई, स्पेस यूनिवर्स को देखना। तो आप ध्यान देंगे दिल्ली में, आप पंजाब चले जाइए, यूपी चले जाइए, यहाँ पे क्या होगा, आपको चांद तारे नहीं दिखेंगे आसमान में रात को, क्योंकि पॉल्यूशन इतना है। तो पॉल्यूशन जहाँ पे होगा वहाँ पे तो आप भूल जाइए आपको ये एस्ट्रो टूरिज्म दिखेगा। ठीक है, इसका लुत्फ उठा सकेंगे आप, बिल्कुल नहीं। तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, हिल स्टेशन पे, कहीं पे भी चले जाइए हिल स्टेशन पे। तो अभी लेह में एक ट्राईपार्टाइट एग्रीमेंट साइन किया गया हॉनले विलेज में। इस विलेज में जो कि लद्दाख में है, यहाँ पर एक डार्क स्काई सेंचुरी सेटअप करने की बात की जाएगी एस्ट्रो टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए। ये एस्ट्रो टूरिज्म जैसे मैंने बताया, यूनिवर्स को देखना, यूनिवर्स की स्टडी करने के लिए, वहाँ पे उसका एक लुत्फ उठाने के लिए ये लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, लेह है एक Leh hill council, wild life and tourism department, इनके साथ जॉइंटली डेवलप किया जाएगा ये एस्ट्रो टूरिज्म। कहां पर? हॉनले में एक डार्क स्काई सेंचुरी सेटअप की जाएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक अभी economic corporation and trade pact sign किया गया था ताकि दोनों कंट्रीज के बीच में जो ट्रेड है उसको बढ़ाया हुआ जा सके। जो एक्साइज ड्यूटी होगी एक दूसरी कंट्रीज के बीच में हमें जो देनी होती है, यहाँ पर वो बिल्कुल ही ना के बराबर खत्म करने की बात कर दी है, बिल्कुल ना के बराबर होगी वो। इसी के साथ साथ एक और अभी एक एमओयू साइन किया गया था इन दोनों के बीच में टूरिज्म को बढ़ाने के लिए, टूरिज्म को एक दूसरे की कंट्रीज में बढ़ावा देने के लिए भी एक एमओयू साइन करा गया था। फिर आपको एक चीज और याद रखनी है, इन दस ECTA, I N D India Australia, ECTA is your economic corporation trade agreement. ठीक है, ये आपको भी टर्म याद रखनी है। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुई ताकि एक दूसरे के बीच में ट्रेड को बढ़ाया जा सके। जैसे मैंने बताया कि जो ड्यूटी हम प्रोवाइड करते हैं एक्सपोर्ट्स पे उसको ना के बराबर कर दिया गया। जो अबव एग्रीमेंट में बोला गया कि इंडिया जो एक्सपोर्ट करता है अपने प्रोडक्ट को ऑस्ट्रेलिया पे, उस पे जीरो ड्यूटी लगेगी। 96% ऑफ गुड्स जो होंगे इंडिया एक्सपोर्ट करता है ऑस्ट्रेलिया को, जीरो ड्यूटी पे होंगे। और जो इंडिया इंपोर्ट करता है ऑस्ट्रेलियन गुड्स को, मतलब जो ऑस्ट्रेलिया एक्सपोर्ट करता है इंडिया को, उस उन प्रोडक्ट्स पे अराउंड 85% ऑफ द प्रोडक्ट्स ऐसे होंगे जिसपे जीरो ड्यूटी लगेगी और इंडिया के 96% ऑफ द प्रोडक्ट्स ऐसे होंगे जिसपे जीरो ड्यूटी लगेगी। ठीक है, जैसे इंडिया क्या एक्सपोर्ट करेगा, gems, jewelleries, textiles, apparel, leather, engineering goods. और ऑस्ट्रेलिया क्या एक्सपोर्ट करेगा, Australian wine, wool, almonds, lentils, certain fruits, sheep meat, coal, coal, इन सबको एक्सपोर्ट करेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे टाटा पावर रिन्यूएबल्स के द्वारा अभी एक 300 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट सेटअप किया गया ढोलेरा गुजरात में। ये कंट्री का लार्जेस्ट, ये टर्म याद रखिएगा जो मैं बताने जा रहा हूं, ये कंट्री का largest single axis solar tracker system रहेगा जो कि सेटअप किया गया कहां पर, ढोलेरा गुजरात में। टाटा पावर रिन्यूएबल्स के द्वारा सेटअप किया गया। 300 मेगावाट ये जनरेट करेगा इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, I repeat, Tata power renewables energy limited के द्वारा 300 मेगावाट का सोलर प्लांट कमीशन किया गया ढोलेरा गुजरात में, जो कि कंट्री का largest single axis solar tracker system रहेगा। ठीक, इसी के साथ साथ याद रखना 774 million units of energy renewable energy ये जनरेट करेगा। 7 लाख के करीब मैट्रिक टन का कार्बन एमिशंस को ये रिड्यूस करेगा per year. Alright, moving on, next हम बात करेंगे स्टैंड अप इंडिया ने अभी 6 साल पूरे कर लिए अपने, लेकिन ये स्टैंड अप इंडिया स्कीम थी क्या? स्टैंड अप इंडिया स्कीम थी कि जो ग्रास रूट लेवल पे एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने के लिए लाई गई थी ये स्टैंड अप इंडिया स्कीम। ठीक है, आई रिपीट, इंडिया में एंटरप्रेन्योरशिप को ग्रास रूट लेवल पे बढ़ावा देने के लिए ये स्टैंड अप इंडिया स्कीम लाई गई थी। इसको 6 साल पूरे हो गए हैं। 5 अप्रैल 2016 को ये लॉन्च की गई थी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। ठीक है, इसको 6 साल पूरे हो गए हैं। कुछ तीस हजार एक सौ।
करोड़ रुपए का लोन अभी तक एक लाख चौंतीस हजार लोगों को प्रोवाइड किया जा चुका है पिछले छह सालों में। और इस स्टैंड अप इंडिया स्कीम को अभी 2025 तक एक्सटेंड कर दिया गया है कि जो छोटे बिजनेसमैन हैं, जो छोटे एमएसएमई सेक्टर से जुड़े हुए बिजनेसमैन हैं, उनको हेल्प की जा सके, उनको ग्रांट प्रोवाइड किया जा सके। फिर एलिजिबिलिटी क्या होती है स्टैंड अप इंडिया में कि 18 साल से ऊपर होने चाहिए एस सी एस टी और वुमेन एंटरप्रेन्योर्स। जो लोन है available only for the greenfield projects के लिए अवेलेबल होंगे। और इसी के साथ साथ याद रखना, बोरोअर्स जो मतलब लेनदार होगा वो उनको कोई भी डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए टू एनी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। मतलब पहले से ही उनके पास कोई ऐसा डिफॉल्ट नहीं होना चाहिए कि उन्होंने पैसे बैंक से लिए एंड वो रिटर्न नहीं कर पाए। ऑलराइट, तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा। मूविंग ऑन, नेक्स्ट अब बात करते हैं अनएम्प्लॉयमेंट की, ठीक है। तो अभी recently CMIE centre for monitoring Indian economy के द्वारा एक डाटा रिलीज किया गया जिसमें बताया गया कि अगर पूरे इंडिया की बात करें तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट मार्च 2022 के लिए है 7.6%। लेकिन अगर पूछा जाए वो कौन सी स्टेट है जिसमें अनएम्प्लॉयमेंट सबसे कम रही, वो थी 0.6%, वो है आपका छत्तीसगढ़, ठीक है। इसी के साथ साथ उल्टा क्या क्वेश्चन बनेगा कि सबसे ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट कहां पर है, वो है हरियाणा में। कितनी? 26.7% अनएम्प्लॉयमेंट है। अगर डाटा देखें सबसे ज्यादा हरियाणा में, फिर राजस्थान, फिर जम्मू एंड कश्मीर और फिर झारखंड में। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे एक एनटीपीसी के द्वारा एक साइन, पैक्ट साइन किया गया विद गुजरात गैस लिमिटेड कि हम ग्रीन हाइड्रोजन को पाइप्ड नेचुरल गैस में लाएंगे, ब्लेंड करेंगे। अगर आपको याद हो ऐसा ही एक और प्रोजेक्ट सेटअप किया गया था इंदौर में, इंदौर एमपी में। क्या था वो project? Hydrogen blending with natural gas. किसके द्वारा? GAIL, gas authority of India limited के द्वारा सेटअप किया गया था। और दूसरा था एशिया का लार्जेस्ट बायो सीएनजी प्लांट, क्या नाम था उसका? गोबर धन। तो कमिंग बैक एनटीपीसी, इन्होंने एक एमओयू साइन किया किसके साथ? गुजरात गैस लिमिटेड के साथ। किस लिए? For to blend green hydrogen in piped natural gas के लिए ये एक एमओयू साइन किया गया। डीकार्बनाइजेशन क्या होता है कि कार्बन को रिमूव करना एटमॉस्फेयर से, ग्रीन फ्यूल की तरफ शिफ्ट करना कि जो कार्बन रिलीज ना करे एटमॉस्फेयर में। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे इंडिया ने अभी किस कंट्री से 364 मेगावाट ऑफ एनर्जी को इंपोर्ट करने की बात की ड्यूरिंग रेनी सीजन। मतलब अभी नेपाल वो कंट्री बना जो कि इंडिया को एक्सपोर्ट करेगा 364 megawatt of electricity to India during rainy season के दौरान, ठीक है। याद रखना, अच्छा क्वेश्चन है कि वो कौन सी कंट्री से इंडिया अभी इंपोर्ट कर रहा है इलेक्ट्रिसिटी वो है Nepal. 364 megawatt of electricity during rainy season ये इंडिया इंपोर्ट करेगा। नेक्स्ट नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की। मुद्रा क्या होता है? लोन्स। तो याद रखना मुद्रा की एक फुल फॉर्म भी होती है जो भी आपसे मैं डिस्कस करूंगा। ये स्कीम किस लिए लॉन्च की गई थी? प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, जो छोटे बिजनेसमैन है, छोटे लेवल पे कोई अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहता है, उसको लोन्स प्रोवाइड करने की ये बात की गई for up to ten lakh rupees to the non corporate, non farm, small और माइक्रो एंटरप्राइजेस को 10 लाख रुपए तक का लोन अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए स्टार्ट करने की बात की गई अंदर प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। इसकी सेवेंथ एनिवर्सरी अपनी कंप्लीट हो गई, मतलब 2015 में स्कीम को लॉन्च करा गया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा। किस किस एम के अंडर इसको लॉन्च किया गया था? सबका साथ सबका विकास। और जो एम था इस सेंट्रल गवर्नमेंट का स्कीम का वो क्या था? फंड द अनफंडेड, मतलब जिनके पास पैसा नहीं है और बिजनेस करना चाहते हैं उनको फंडिंग मिल सके एंड वो अपना बिजनेस आगे बढ़ा सके। ठीक है, ये था आपका प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। अब इसकी मुद्रा की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा भी जा सकता है कि मुद्रा क्या है आपका। ठीक है, मुद्रा की फुल फॉर्म अगर देखा जाए तो मुद्रा क्या है? Micro units development and refinance agency, ये आपकी मुद्रा की फुल फॉर्म है, याद रखना, पूछे जाने के चांसेस रहेंगे। ठीक है, समझ आइए आपको। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। IFSCA, इन्होंने एक MOU साइन किया GVFL के साथ, ताकि जो फिनटेक सेक्टर है, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी का जो सेक्टर है, उस इकोसिस्टम को बढ़ाया जा सके, उसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट की जा सके, नई नई चीजें लाई जा सके। कहां पर? गिफ्ट सिटी जो कि गुजरात में है। तो सबसे पहले देखते हैं IFSCA क्या है। International financial service centres authority जो कि गुजरात में है, इन्होंने एक MOU साइन किया किसके साथ? गुजरात वेंचर फाइनेंशियल लिमिटेड के साथ, ताकि जो फिनटेक सेक्टर है, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज का इकोसिस्टम है, उसको बढ़ाया जा सके गिफ्ट सिटी में, जो कि गुजरात में ही है आपका, गांधीनगर गुजरात में। ठीक, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। अगर GVFL की बात करें, ये promoted by the World Bank and the government of Gujarat, ताकि जो वेंचर कैपिटल इन इंडिया है उसको हेल्प की जा सके, लोगों को कभी कमी ना हो पैसे की जब वो अपना बिजनेस करना चाहते हैं। इसी के साथ साथ याद रखना मिहिर जी जोशी प्रेसिडेंट रहेंगे GVFL के एंड हेडक्वार्टर्स कहाँ है? अहमदाबाद गुजरात में। तो कमिंग बैक, IFSCA ने किन के साथ टाई अप किया ताकि फिनटेक इकोसिस्टम को बढ़ाया जा सके, उस सिस्टम को बूस्ट मिल सके इन गिफ्ट सिटी जो कि गांधीनगर गुजरात में है, वो है IFSCA ने टाई अप किया, एक MOU साइन किया गुजरात वेंचर फाइनेंस लिमिटेड के साथ। फिर नेक्स्ट हम बात करेंगे सरहुल फेस्टिवल की। सरहुल फेस्टिवल कहाँ ऑब्जर्व किया जाता है? झारखंड स्टेट में ऑब्जर्व किया जाता है सरहुल फेस्टिवल। ये signifies the beginning of the new year. Jharkhand में ऑब्जर्व किया जाता है, 4 अप्रैल से ऑब्जर्व किया गया था, अभी 3 दिन का ये फेस्टिवल है। ठीक, चलिए याद रखेंगे सरहुल फेस्टिवल कहाँ का है? झारखंड का फेस्टिवल है। फिर सरहुल फेस्टिवल की बात करें तो 3 ट्राइब और याद रखना जो झारखंड की इसको ऑब्जर्व करती हैं, ओरांव, मुंडा और हो ट्राइब, ये झारखंड रीजन में ऑब्जर्व करती हैं इस सरहुल फेस्टिवल को। और सरहुल का मीनिंग होता है worship of the sal tree.
नेक्स्ट, ऐसे ही सरहुल की तरह याद रखना गंगौर फेस्टिवल। गंगौर फेस्टिवल कहाँ ऑब्जर्व किया जाता है? ये आपका राजस्थान में ऑब्जर्व किया जाता है गंगौर फेस्टिवल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट काफी इंपॉर्टेंट और काफी टाइम से हम डिस्कस करते आ रहे हैं कि वो इंडिया की पहली सिटी कौन सी बनी जिसको वैक्यूम बेस्ड सीवर सिस्टम मिला, वो है Agra. Vacuum based sewer system पहली सिटी को मिला, वो कौन सी है? आगरा। और ये पायलट बेसिस, पायलट होता है मतलब ट्रायल बेसिस पे मिला है। फिर इसके बाद आ जाता है दूधवानी, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। दूधवानी क्या है? इंडिया का पहला डेयरी कम्युनिटी रेडियो है। जो भी डेयरी सेक्टर से रिलेटेड, चाहे वो फार्मर हो चाहे कोई और व्यक्ति हो, उनको प्रॉपर गाइडेंस देने के लिए, प्रॉपर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए कि आप कैसे अपने कैटल का जो दूध निकालते हैं, जो आप मिल्क प्रोड्यूस करते हैं, उसको कैसे बढ़ा सकते हैं, क्या-क्या कैटल्स को हमें फॉडर देना चाहिए, क्या-क्या हमें उनको दवाई देनी चाहिए अगर कोई बीमारी हो जाती है। तो डेयरी से रिलेटेड जो भी न्यू इन्फॉर्मेशन होगी वो यहाँ पे दूधवानी पे प्रोवाइड की जाएगी, जो कि इंडिया का पहला डेयरी कम्युनिटी रेडियो है। हम अभी चारे की बात कर रहे थे, फॉडर की। अगर आपको याद हो, फॉडर सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए किस स्टेट गवर्नमेंट ने भी एक स्कीम लॉन्च की थी, वो है हरियाणा के द्वारा। क्या मुझे स्कीम का नाम बता सकते हैं? ये आपका होमवर्क है, वो स्कीम का नाम बताओ। चलो मैं बता देता हूँ, चारा बिजाई योजना लॉन्च की गई थी किनके द्वारा? हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा, फॉडर सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए। और ये दूधवानी क्या है? कम्युनिटी सेक्टर के लिए, डेयरी कम्युनिटी सेक्टर के लिए इंडिया का पहला डेयरी कम्युनिटी रेडियो लॉन्च किया दूधवानी के नाम से। ठीक है, एनिमल हस्बेंड्री सेक्टर को जो भी बढ़ावा, जो भी न्यूज चाहिए होगी, जो भी इंफॉर्मेशन से वो हेल्प कर सकते हैं, यहाँ पे वो हेल्प प्रोवाइड की जाएगी। नेक्स्ट हम बात करेंगे वो इंडिया की पहली डिस्ट्रिक्ट कौन सी बनी जहां पे हर विलेज में लाइब्रेरी है, वो है आपकी जामतारा डिस्ट्रिक्ट। ये कहां पर है? ये आपकी झारखंड स्टेट में है जामतारा डिस्ट्रिक्ट। और इस डिस्ट्रिक्ट की हर विलेज में आपकी लाइब्रेरी रहेगी। इस लाइब्रेरी में यहाँ पे कैरियर काउंसलिंग भी चलती है, बच्चों की मोटिवेशनल क्लासेस भी प्रोवाइड की जाती है, बच्चों को हर तरीके से मेंटली स्ट्रॉन्ग किया जाता है। नौ से लेके पाँच पी एम तक यहाँ पे बच्चों की क्लासेस, बच्चे लाइब्रेरी में जाके पढ़ सकते हैं। इस जामतारा डिस्ट्रिक्ट में कुछ आठ लाख लोग रहते हैं, अराउंड एक सौ अठारह ग्राम पंचायत है और हर ग्राम पंचायत में आपकी ये समझ लीजिए लाइब्रेरी है, जो कि बच्चों को पढ़ने में ज़्यादा हेल्प करती है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे ICAI, institute of chartered accountants of India host कर रहा है इक्कीसवां edition of world congress of accounts. ये वर्ल्ड कांग्रेस ऑफ अकाउंट्स याद रखना उन्नीस सौ चार में स्टार्ट हुई थी, हर चार साल में होती है और अब एक सौ अठारह साल के बाद इंडिया, इंडिया में होगी पहली बार। कहां पर? जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर, जो कि मुंबई महाराष्ट्र में है। कौन ऑर्गेनाइज करा रहा है इसको, कौन होस्ट कर रहा है? आईसीएआई होस्ट कर रहा है। इक्कीसवें edition of world congress of account को पहली बार होगी इंडिया में एक सौ अठारह साल बाद। थीम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, बिल्डिंग ट्रस्ट एनेबलिंग सस्टेनेबिलिटी, ये आपकी थीम रहेगी किसकी? वर्ल्ड कांग्रेस ऑफ अकाउंट्स की। अगर हम इस जियो वर्ल्ड सेंटर की बात करें, ये किसके द्वारा बनाया गया था? अगर आपको याद हो तो ये भी आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के द्वारा ही बनाया गया था और ये largest Jio world convention centre है जो कि मुंबई महाराष्ट्र में बनाया गया।
आईसीआई की प्रेसिडेंट कौन है? देवाशीष मित्रा जी। मूविंग ऑन, फिर हम बात करेंगे अंडर सेहत स्कीम, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की सेहत स्कीम के अंडर 100% हाउस होल्ड कवर किया गया किस डिस्ट्रिक्ट में? वो इंडिया की पहली डिस्ट्रिक्ट कौन सी बनी जहां पे 100% हाउस होल्ड कवर किया गया अंडर दिस सेहत स्कीम? वो है union territory Jammu and Kashmir की सांबा डिस्ट्रिक्ट। कौन सी डिस्ट्रिक्ट है वो? सांबा डिस्ट्रिक्ट में 100% हाउस होल्ड कवर किए गए अंडर दिस सेहत स्कीम। ये एक इंश्योरेंस स्कीम है बेसिकली हेल्थ से related, social endeavour for health and telemedicine scheme, ठीक है। और कौन सी स्टेट बनी वो? सांबा डिस्ट्रिक्ट। वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट बनी? सांबा डिस्ट्रिक्ट बनी। और ये सांबा डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है? Jammu and Kashmir union territory में है, ठीक। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना, सांबा डिस्ट्रिक्ट। मूविंग ऑन, सेहत की फुल फॉर्म में हम देख ही चुके हैं, social endeavour for health and telemedicine. Moving on, next हम बात करेंगे आईआरएसटी सिस्टम एक डेवलप किया गया Hindustan Aeronautics Limited and Bharat Electrics Limited के द्वारा, ताकि किसको हम ये प्रोवाइड करेंगे? ये एक एयरक्राफ्ट को प्रोवाइड किया जाएगा जिसका नाम है Sukhoi 30 mark 1। I repeat, Sukhoi 30 mark 1 के लिए एक आईआरएसटी सिस्टम डेवलप किया गया किन दो ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा? Hindustan Aeronautics Limited and Bharat Electrics Limited के द्वारा इस आईआरएसटी सिस्टम को डेवलप किया गया फॉर सुखोई 30 एमकेआई। और अगर आपको याद हो, यही वो फाइटर एयरक्राफ्ट है जिसने ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को टेस्ट फायर किया था अभी रिसेंटली। किसके द्वारा? इंडियन एयरफोर्स के द्वारा ये टेस्ट किया गया था। तो क्वेश्चन ऐसे आएगा कि इंडियन एयरफोर्स के द्वारा किस एयरक्राफ्ट के द्वारा ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल को टेस्ट किया गया था? वो थी सुखोई 30 मार्क 1। नेक्स्ट आ जाते हैं अमृत सरोवर। अमृत सरोवर ये एक इनिशिएटिव था कि 75 वाटर बॉडीज को डेवलप किया जाएगा एंड रेजुनेट किया जाएगा in the district as a part of Azadi ka Amrit Mahotsav, ठीक है। इनको वापस से, जैसे कहते हैं ना, जान डाल देनी, इनमें वापस से जान डाल दी जाएगी और कई नई वाटर बॉडीज को डेवलप भी किया जाएगा। तो इंडिया का पहला अमृत सरोवर हैज बीन कंप्लीटेड कहां पर? रामपुर में। और रामपुर कहां पर है? यूपी में, ठीक है। ये वाटर कंजर्वेशन पे बेस्ड है। क्वेश्चन ऐसा आ जाएगा कि अमृत सरोवर क्या थीम पे बेस्ड है, तो ये आपके वाटर कंजर्वेशन पे बेस्ड है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। इंडिया का पहला पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम कहां पे लगा है? गांधीनगर में। गांधीनगर कहां पर है? गुजरात में। पहला स्टील स्लैग रॉड ये कहां पर है? ये आपका सूरत में है। सूरत कहां पर है? गुजरात में है, ठीक। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। फिर बीआरओ की बात करते हैं, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। बीआरओ ने अभी रिसेंटली वर्ल्ड का हाईएस्ट टनल बनाया, कहां पर? शिंकुला पास पे। ये शिंकुला पास पे जो आपका वर्ल्ड हाईएस्ट टनल बनाया गया है बीआरओ के द्वारा, ये कनेक्ट करेगा हिमाचल प्रदेश से लद्दाख को। Zanskar valley of Ladakh and Lahaul valley in Himachal Pradesh को कनेक्ट करेगा आपका ये वर्ल्ड हाईएस्ट टनल जो बनाया गया बीआरओ के द्वारा, और ये कहां पे है? इंडिया में।
चलो नेक्स्ट पे आते हैं कि इंडिया में पावर सेक्टर पे रिसर्च करने के लिए, उस पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए किस इंस्टीट्यूट ने पोसोको के साथ टाई अप किया? वो है IIT Delhi. Indian Institute of Delhi ने अभी पोसोको के साथ मिलके एक इंडिया के पावर सेक्टर पे कि हम पावर जनरेशन को कैसे बढ़ा सकते हैं एंड इसके ट्रांसमिशन को भी कैसे ज़्यादा दूर तक ले जा सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं अभी काफ़ी ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे बिजली नहीं पहुंची है, तो ऐसे इवन रिमोट एरियाज में इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाने के लिए ये रिसर्च करना ज़रूरत है इस पावर सेक्टर में। तो इसी वजह से आईआईटी दिल्ली ने पोसोको के साथ मिलकर ये टाई अप किया कि हम रिसर्च करेंगे इंडिया के पावर सेक्टर पर। मूविंग ऑन, नेक्स्ट हम बात करेंगे इंडियन एयरफोर्स और नेवी ने, इंडियन नेवी ने टाई अप किया डीआरडीओ के साथ शाफ को एक्वायर करने के लिए। ये शाफ क्या है? शाफ टेक्नोलॉजी को एक्वायर करने के लिए। शाफ टेक्नोलॉजी होती है कि ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि आपके नेवल शिप्स, आपके एयरक्राफ्ट यूज करते हैं कि जो फाइटर, आपके जो एनिमी है उनका जो रेडार है उससे बच सके। ठीक है, रेडार, रेडियो फ्रिक्वेंसी, इनसे बचने के लिए जो टेक्नोलॉजी यूज की जाती है फाइटर क्राफ्ट या फिर नेवल शिप्स के द्वारा, वो है शाफ टेक्नोलॉजी। इसी को एक्वायर करने के लिए इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी ने टाई अप किया डीआरडीओ के साथ ताकि शेफ टेक्नोलॉजी को लाया जा सके। अगर इसके साथ, इसी एक्वायरिंग के साथ इंडिया सेकंड कंट्री बन गई है in the world to have this technology, chaff technology, only after United States of America. ठीक है, ताकि आपके शिप्स को, आपके शिप्स और एयरक्राफ्ट को टैग ना कर पाए एनिमी शिप्स के रडार्स, इसी वजह से ये शेफ टेक्नोलॉजी लाई गई और इंडिया सेकंड कंट्री बन जाएगा यूनाइटेड स्टेट्स के बाद to have this chaff technology. Next हम बात करेंगे नेट पॉलरेक्स 8 की। नेट पोल आर एक्स मैंने समझाया था लास्ट वीडियो में कि national level pollution response exercise जिसका एट्थ एडिशन था, दो दिन लंबी एक्सरसाइज थी, उसको अभी लॉन्च किया गया, इनॉग्रेट किया गया अजय कुमार के द्वारा, जो कि यूनियन डिफेंस सेक्रेटरी रहेंगे हमारे। नेट पोलरेक्स जैसे कैसे याद रखेंगे? नेशनल पॉल्यूशन रिस्पॉन्स एक्सरसाइज। ये national level pollution response exercise क्या है कि जैसे आप देखते हैं कि शीम सी में कोई शिप जा रहा है जिसके ऊपर कंटेनर्स हैं, ऑयल है, और ये पलट जाता है। ठीक है, इससे क्या होगा, जो ऑयल है सारा आपके ओशन पे आ जाता है, ऊपर तैरने लगता है, जिससे क्या होता है, जो नीचे एनिमल्स हैं, जो भी स्पीशीज एनिमल्स की, जो भी प्लांट्स हैं नीचे सरफेस पे, उनको इफेक्ट होता है। जैसे आप देखते हैं फिशेस कंज्यूम कर लेती हैं जिससे उनकी खत्म हो जाते हैं। कोई एनिमल आके यहाँ पे सी बुगला होता है जैसे, वो यहाँ पे अगर बैठ जाता है और वो इससे उसके सारे पंखों पे ऑयल लग जाता है, इवन वो कंज्यूम करते हैं ऑयल, तो वो आपके लिए हेल्पफुल होता है। जैसे आप देखते हैं, आप घर पे कहते हैं खाना ऑयली फूड क्यों नहीं खाते, क्योंकि वो हेल्दी नहीं होता। तो आप ये समझिए, अगर कोई फिश पूरा सिर्फ ऑयल ही खा जाए या आप, आप एज अ ह्यूमन सिर्फ ऑयल खा जाएं, तो वो आपके लिए कितना बेनिफिशियल होगा या कितना नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा आपकी बॉडी पे। इसी वजह से कि जो स्पीशीज है उनको इंपैक्ट ना पड़े ऐसी सिचुएशन में, और हम पहले से ही प्रिपेयर्ड रहें for this marine spills, marine spills के लिए हम पहले से प्रिपेयर रहें, इसी वजह से ये एक net Polrex national level pollution response exercise जिसका एट्थ एडिशन था अभी लॉन्च किया गया। किनके द्वारा इनॉग्रेट किया गया? ये अजय कुमार के द्वारा ये इनॉग्रेट करा गया था।
तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी वीडियो। आई होप आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव लगी आज कि ये आने वाले एग्जाम में काम आ सकती है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। Thank you. एंड अगर आप चाहते हैं ऐसा सेशन फ्यूचर में आता रहे डेली बेसिस पे, तो आपको नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपके व्यूज़ क्या हैं। एक कोड और याद रखना, वो है VIKAS10। अगर आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप VIKAS10 का कोड यूज कर सकते हैं। आपको क्रैक 10 के अलावा 10% का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा। और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एट द नंबर 9677333862, या फिर आप मेल कर सकते हैं support@affairscloud.com पे। एंड आई मेक श्योर हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।